Hello 10th class, तो आज हम पढ़ेंगे chemical properties of metals. ठीक है, इससे प्रीवियस वीडियो में हमने क्या पढ़ा है, फिजिकल प्रॉपर्टीज पढ़ी है मेटल की और नॉन मेटल की। आज हम पढ़ेंगे physical property chemical properties of metal. ठीक है, देखते हैं। We will learn about the chemical properties of metal in the following section. तो इन सेक्शन में हम क्या पढ़ेंगे, केमिकल प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे मेटल की। फॉर दिस, इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कलेक्ट करना पड़ेगा Metals को। ठीक है, इकट्ठा करना पड़ेगा Metals को अलग अलग, क्या aluminium, copper, iron, lead, magnesium, zinc and sodium. ठीक है, इनको क्या करना पड़ेगा, लेना पड़ेगा इन एक्टिविटी को करने के लिए। तो देखते क्या है, पहला है what happen when metals are burned in air, कि क्या होगा अगर मेटल को हम बर्न करें एयर में। तो इसके लिए हम एक्टिविटी 3.9 करेंगे। You have seen in activity 3.8, आप एक्टिविटी 3.8 कराई थी प्रीवियस वीडियो में मैंने। ठीक है, तो वहाँ पे क्या, that magnesium burn in air with dazzling white flame, कि जो हमारा मैग्नीशियम है ये बर्न हुआ था एयर में किसके साथ, वाइट फ्लेम के साथ। इसने क्या दिया थी, वाइट फ्लेम डेजलिंग चमकीली। Do all metal react in the same manner, क्या हर एक मेटल इसी तरह से रिएक्ट करेगा? ये क्वेश्चन यहाँ पे क्या हुआ है, अराइज हुआ है। Let us check by performing the following activity. इसको हम चेक करेंगे कैसे, इन एक्टिविटी को करके, इस एक्टिविटी को कि सब सेम ही कलर का देंगे या नहीं। सावधानी क्या रखनी है यहाँ पे, the following activity need the teacher assistant, मतलब आपको टीचर की निगरानी में करना है ये वाला जो एक्टिविटी है। It will be better if student wear eye protection, और ये बहुत ही अच्छा होगा अगर आप क्या पहन के करो ये एक्टिविटी, आई प्रोटेक्शन। ठीक है, glasses. Hold any of the sample taken above with pair of tong and try burning over a flame. तो अभी हमने जो कलेक्ट किए थे मेटल, सोडियम, ठीक है, एल्यूमिनियम, कॉपर, मैग्नीशियम, जिंक, इन्हें क्या करना है, हमें बर्न करना है। ठीक है, पेयर ऑफ टोंग, हमें एक टोंग लेना है, ठीक है, उसे repeat with other metal sample. तो बिल्कुल जो एक्टिविटी हमने 3.8 में गई थी सेम ऐसी ही करनी है। हमें मेटल लेना है, उसको टोंग से पकड़ना है, उस पर से बर्न करना है। ठीक है, बर्नर से। Collect the product if formed, तो अब क्या करना है, अगर प्रोडक्ट हमारा बना है उसको क्या करना है, कलेक्ट करना है। Let the product and the metal surface cool down. ठीक है, जो मेटल है उसको क्या करेंगे, कूल करेंगे और कलेक्ट करेंगे। विच मेटल बर्न इजिली, कौन सा मेटल हमारा बर्न होगा इजिली। ठीक है, what flame colour did you observe when the metal burn. आपको ये ये क्वेश्चन क्या है करने हैं, बताने। जब ये एक्टिविटी आप करोगे तो आपको ये क्वेश्चन बताने कि क्या कलर दे रहा है कौन सा metal. How does the metal surface appear after burning, कि बर्न होने के बाद जो सरफेस है मेटल की वो कैसी दिखाई देगी। Arrange the metal in the decreasing order of their reactivity toward oxygen, और आपको ये डिक्रीजिंग ऑर्डर में लगाना है रिएक्टिविटी के हिसाब से। Are the product soluble in water, क्या प्रोडक्ट हमारे सोल्यूबल है वाटर के अंदर या नहीं है। ठीक है, तो पहला कि पहले तो ऑब्जर्वेशन ये होगी इसमें कि सब मेटल क्या होगी, ये हर एक मेटल हमारा इजीली बर्न नहीं होने का। ठीक है, not all metal burn easily कॉपर और जो हमारा एल्यूमिनियम है थोड़ा सा टाइम लेगा जलने में, ठीक है। लेकिन जो जो हमारे मेटल है सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, बहुत ही ज़्यादा क्या हो जाएगी, जल्दी बर्न हो जाएंगे, क्योंकि वो क्या है, ज़्यादा रिएक्टिव मेटल है, ठीक है। और फ्लेम कलर क्या होगा, जब आप इनको बर्न करोगे तो सोडियम हमारा देगा येलो कलर की फ्लेम, मैग्नीशियम देगा वाइट कलर की फ्लेम, और एल्यूमिनियम देगा सिल्वरी वाइट कलर की फ्लेम, ठीक है, और कॉपर देगा हमें ब्लू कलर की फ्लेम, ठीक है। तो ये, ये फ्लेम हमें देगा। सोल्यूबिलिटी, हाईली रिएक्टिव मेटल, जैसे कि हमारे हाईली रिएक्टिव मेटल है सोडियम, पोटेशियम, ये रिएक्ट करेंगे वाटर के साथ, ठीक है, and form soluble hydroxide. But other जो मेटल है हमारे जो ज़्यादा रिएक्टिव नहीं है, ये सोल्यूबल नहीं होने के वाटर के अंदर, ठीक है। लेकिन जो सोडियम और पोटेशियम है क्या हाईली रिएक्टिव है, इसलिए इजीली सोल्यूबल है वाटर के अंदर। Only some metal oxide that from metal hydroxide with water are soluble in water. और कुछ ही हमारे ऐसे मेटल ऑक्साइड है जो वाटर के अंदर क्या हो गए, सोल्यूबल हो गए, ठीक है। और कुछ ऐसे हो गए जो हमारे क्या हो गए, इनसॉल्यूबल है। ऐसा नहीं है कि हर एक जो मेटल ऑक्साइड है वो क्या होगा, सोल्यूबल होगा, ठीक है। They are insoluble, beryllium, magnesium are exception है, they are slightly soluble in water, ठीक है। तो जो हमारा बेरिलियम, बेरिलियम है, मैग्नीशियम है, ये एक्सेप्शन है कि ये बहुत ही कम सोल्यूबल है वाटर के अंदर। एक्सप्लेनेशन क्या होगा इसका, metal are highly reactive element, ये हमने पढ़ाई है। Metal react with oxygen readily to form metal oxide. Metal हमारा ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा और क्या बनाएगा, मेटल ऑक्साइड बनाएगा। हाईली रिएक्टिव मेटल जल्दी रिएक्ट करेंगे और जो लेस रिएक्टिव मेटल है थोड़ा सा लेट रिएक्ट करेंगे, ठीक है। तो highly reactive metal like lithium, sodium, potassium, beryllium, magnesium react spontaneously, अपने आप ही रिएक्ट कर देंगे एयर के अंदर, ठीक है। और जो अदर Metals है हमारे, लेकिन कुछ ऐसे मेटल हो गए जैसे कि एल्यूमिनियम, कॉपर है, ये थोड़ा सा टाइम लेंगे जलने में। इट प्रोड्यूस स्पेसिफिक फ्लेम, और ये भी कुछ स्पेसिफिक कलर की फ्लेम देंगे। Many time flame colour is use to find the constituents of the substance. और अधिकतर टाइम में हम क्या करते हैं, जो फ्लेम की कलर से पहचानते हैं कि मेटल ये कौन सा मेटल है, कलर किसकी फ्लेम का कलर देखेंगे कि कैसा है फ्लेम का कलर और उससे पहचानेंगे, ठीक है। देखते हैं अब कैसे कैसे। Almost all metal combine with oxygen to form metal oxide. अधिकतर मतलब अधिकतर क्या होगा कि जो मेटल है हमारे ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हो जाएंगे और क्या बनाएंगे, मेटल ऑक्साइड बनाएंगे, ठीक है। मेटल प्लस ऑक्सीजन क्या बन जाएगा, मेटल ऑक्साइड। मेटल हमारा ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके क्या बना लेगा, metal oxide. For example when copper is heated in air it combine with oxygen to form copper second oxide और ब्लैक ऑक्साइड। तो एग्जाम्पल है जब हमारा कॉपर ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा क्या बनाएगा, कॉपर ऑक्साइड। ये किस कलर का होगा, ब्लैक कलर का। Similarly aluminium form aluminium oxide. Aluminium हमारा ऑक्साइड ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करेगा क्या बनाएगा, एल्यूमिनियम ऑक्साइड, ठीक है।
Recall from chapter two, chapter two आपने पढ़ा है how copper oxide react with hydrochloric acid, की कॉपर हमारा किस तरह से हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ रिएक्ट करता है। अभी ये चैप्टर टू भी मैंने पूरा कंप्लीट करा रखा है, आप जाके देख सकते हो, ठीक है। We have learn that metal oxide are basic in nature, ये हमने पढ़ा है, पढ़ चुके हैं कि जो मेटल ऑक्साइड होते हैं हमारे किस नेचर के होते हैं, basic nature. But some metal oxide such as aluminium oxide, zinc oxide show both acidic as well as basic behaviour. ये हमने पढ़ा है कि जो मेटल ऑक्साइड है किस नेचर के होंगे, बेसिक नेचर के होंगे, लेकिन हमारे पास कुछ ऐसे Metals भी है जिनके ऑक्साइड बेसिक की तरह भी बिहेव करेंगे और एसिडिक की तरह भी बिहेव करेंगे, दोनों तरह जो बिहेव करते हैं, ठीक है, वो हो जाएगा एल्यूमिनियम ऑक्साइड और zinc oxide. Such metal oxide which react with both acid as well as base to produce salt and water are known as amphoteric oxide. तो वो मेटल ऑक्साइड जो दोनों तरह से बिहेव करेंगे, एसिडिक के जैसा भी बेसिक के तरह, बेसिक के जैसा भी, ठीक है, उन्हें हम बोलते हैं एम्फोटेरिक ऑक्साइड, ठीक है। तो या फिर ये बोल सकते हैं such metal oxide which react with both both acids as well as base to produce salt and water, कि वो मेटल ऑक्साइड जो रिएक्ट करेंगे एसिड के साथ भी और बेस के साथ भी, क्या बनाएंगे, सॉल्ट एंड वाटर, उसे हम क्या बोलते हैं, amphoteric oxide. Aluminium aluminium oxide react in the following manner with acid और बेस। जो हमारा एल्यूमिनियम ऑक्साइड है ये एसिड के साथ रिएक्ट करेगा, क्या बनाएगा, एल्यूमिनियम क्लोराइड और वाटर मॉलिक्यूल। ये बेस है हमारा, बेस के साथ भी रिएक्ट करके क्या बनाएगा, सोडियम एल्यूमिनेट। तो दोनों के साथ रिएक्ट कर रहा है, यहाँ पे बेस, यहाँ पे बेस के जैसे रिएक्ट कर रहा है और यहाँ पे एसिड के जैसे, क्योंकि ये बेस है तो एसिड के जैसे रिएक्ट करेगा और ये एसिड है तो यहाँ पे बेस के जैसे। Most metal oxide are insoluble in water, अधिकतर जो हमारे मेटल ऑक्साइड है क्या है, इनसॉल्युबल है वाटर के अंदर। But some of these are dissolve in water to form alkalis, लेकिन कुछ ऐसे भी है जो इनके अंदर क्या हो जाएंगे, डिजोल्व हो जाएंगे, क्या बनाएंगे, alkali. Sodium oxide and potassium oxide dissolve in water to produce alkali as follows. जो हमारा सोडियम ऑक्साइड है और जो पोटेशियम ऑक्साइड है ये दोनों ही डिजोल्व होते हैं वाटर के अंदर और क्या बनाते हैं, अल्कली, ठीक है। ये सोडियम ऑक्साइड वाटर में डिजोल्व होगा, क्या बना लेगा, NaOH, sodium hydroxide, और क्या पोटेशियम ऑक्साइड हमारा वाटर में डिजोल्व होगा, क्या बनाएगा, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। ये क्या है हमारे, इन्हें बोलते हैं अल्कली, ठीक है। We have observed in activity 3.9 that all metal do not react with oxygen at the same rate. ये हमने एक्टिविटी 3.9 में पढ़ लिया है कि हर एक मेटल जो है वो ऑक्सीजन के साथ सेम रेट में रिएक्शन नहीं करता, मतलब रिएक्ट नहीं करता, एक जैसे रिएक्ट नहीं करता, थोड़ा बहुत उनमें क्या होता है, डिफरेंट होता है रेट में। कोई जल्दी रिएक्ट करेगा, कोई थोड़ा धीरे रिएक्ट करेगा, ठीक है, कोई फास्ट करेगा, कोई स्लो करेगा, मतलब सेम रेट से कोई रिएक्ट नहीं करता। डिफरेंट Metals और डिफरेंट रिएक्टिविटीज टुवर्ड ऑक्सीजन, डिफरेंट मेटल हमारा डिफरेंट एक्टिविटी शो करेगा। Metal such as potassium and sodium react so vigorously that catch fire if kept in the open. तो जो हमारा पोटेशियम है और सोडियम है क्या करता है, एकदम से क्या कर लेता है, फायर को क्या कर लेगा, कैच कर लेगा if kept in open, अगर हम उसको ओपन रख दें एटमॉस्फेयर के अंदर। Hence it to protect them and to prevent accidental fire they are kept immersed in kerosene oil. तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि इससे बचाने के लिए कि एक्सीडेंटल फायर ना लगे, इससे बचाने के लिए हम क्या करते हैं, इसको किसमें रख के रखते हैं, इमर्स करके रखते हैं, केरोसिन ऑयल में रखते हैं, ठीक है। At ordinary temperature the surfaces of metal such as magnesium, aluminium, zinc, lead etcetera are covered with thin layer of oxide. और एट ऑर्डिनरी टेम्परेचर पे जैसे कि हमारे मेटल हो गया मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, जिंक, लेड, जो उनकी सरफेस है वो किससे कवर हो जाती है, थिन लेयर ऑफ ऑक्साइड से। थोड़े टाइम के बाद क्या होगी, ऑक्सीजन रिएक्ट करेगी सरफेस के साथ और क्या बना लेगी, एक लेयर बना देगी, ठीक है। The protective oxide layer prevent the metal from further oxidation. और जो प्रोटेक्टिव लेयर बनी है, ऑक्साइड लेयर बनी है, क्या करेगी, मेटल को रोकेगी कि ये फर्दर ऑक्सीडेशन ना हो मेटल के ऊपर। Iron does not burn on heating but iron filling burn vigorously when sprinkle in the flame of the burner. जो हमारा आयरन है बर्न नहीं होगा हीट करने पे, लेकिन इसकी जो फिलिंग है ये बर्न होगी vigorously when sprinkle in flame of the burner. इस, क्या बोलते हैं, फिलिंग मतलब उनके दाने, मतलब ब्रेक करके छोटे छोटे से वो क्या बना रहे उनके दाने बना रहे। अगर उसको हम फेंकेंगे किस पे, फ्लेम पे स्प्रिंकल करेंगे तो क्या होगा, बर्न हो जाएगा। Copper does not burn but the hot metal is coated with black colour layer of copper oxide. जो कॉपर है हमारा बर्न नहीं होता, लेकिन इसके ऊपर क्या बन जाती है, जब हॉट करते हैं इसके ऊपर एक ब्लैक कलर की लेयर बन जाएगी copper oxide. Silver and gold do not react with oxygen even at high temperature. और जो हमारा सिल्वर है और गोल्ड है ये ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट नहीं करता, आप चाहे कितना ही हाई टेम्परेचर लगा लो, ठीक है, हाई टेम्परेचर पे क्या नहीं करने का, ये रिएक्ट नहीं करने का। Anodizing is a process of forming a thick oxide layer of aluminium. Anodizing क्या एक प्रोसेस है जिसमें एक थिक ऑक्साइड लेयर बनती है एल्यूमिनियम की। Aluminium develop a thin oxide layer when expose to air. जो हमारा एल्यूमिनियम है इसके ऊपर एक ऑक्साइड लेयर बन जाएगी, पतली सी परत बन जाएगी जब इसको हम एयर में रखेंगे। This aluminium oxide coat make it resistant to further corrosion. जो एल्यूमिनियम ऑक्साइड बना बनी है या कोट बनाया है जो इसके ऊपर मेटल के, इसको फर्दर कोरोजन होने नहीं देने का, मतलब इसके ऊपर फर्दर ऑक्सीडेशन नहीं होने देने की, ये वाली ऑक्साइड लेयर मेटल की सरफेस के ऊपर। The resistance can be improve further by making the oxide layer thicker. तो रेजिस्टेंस को हम इम्प्रूव कर सकते हैं अगर इस लेयर को क्या कर दें हम और थिकर कर दें, मोटी बना दें। During anodizing a clean aluminium article is made the anode and is electrolyse with dilute sulphuric acid. During anodizing क्या होता है, क्लीन एल्यूमिनियम आर्टिकल लेंगे हम, ठीक है, मतलब एल्यूमिनियम लेंगे और उसको एनोड बनाएँगे, इलेक्ट्रोलाइज करेंगे सल्फ्यूरिक एसिड के साथ। This oxygen gas evolve at the anode react with aluminium to make a thick protective oxide layer. जब ऑक्सीजन गैस इवॉल्व होगी एनोड पर निकलेगी तो रिएक्ट करेगी एल्यूमिनियम के साथ और क्या बनाएगी, प्रोटेक्टिव ऑक्साइड लेयर बनाएगी। This oxide layer can be dyed easily to give aluminium article in attractive finish. ठीक है, इसको हम क्या कर सकते हैं, हटा सकते हैं इजीली अगर इसको हम रब करें, ठीक है, आर्टिकल लगाए अट्रैक्टिव फिनिश के साथ। After performing an active 3.9, you must have observed that sodium the most reactive of the sample of metal taken here.
जब हमने परफॉर्म करी एक्टिविटी 3.9, इसमें क्या ऑब्जर्व करा है, जो सोडियम है बहुत ही ज़्यादा क्या है, रिएक्टिव मेटल है। The reaction of magnesium is less vigorous, जो हमारे मैग्नीशियम है थोड़ा सा इससे कम लेस विगरस है। Imply that it is not as reactive as sodium, मतलब क्या है कि मैग्नीशियम हमारा इतना रिएक्टिव नहीं है जितना कि sodium. But burning in oxygen does not help us to decide about the reactivity of zinc, iron, copper, lead. Let us see some more reaction to arrive at conclusion about the order reactivity of this metal. ठीक है, तो सिर्फ ये एक्टिविटी हमें बता नहीं सकती कि मेटल कितने ज़्यादा रिएक्टिव है, क्या हिसाब है, इसके लिए हमें और भी एक्टिविटी करनी पड़ेगी। ठीक है, अब देखेंगे what happen when metal react with water. क्या होगा जब हमारा मेटल किसके साथ रिएक्ट करेगा, वाटर के साथ। अब ये पढ़ेंगे हम, ये एक्टिविटी 3.10 से इसको पढ़ेंगे। इसमें सावधानी क्या रखनी, question this activity need the teacher assistant, वही है आपको अपने टीचर की निगरानी में करना है, ये टीचर के बिना नहीं करना। Collect the sample of the same metal in activity 3.9, जो आपने 3.9 में Metals लिए थे वही लेने हैं, सेम करना है। Put small pieces of sample separately in a beaker half filled with cold water. क्या करना है, जो आपने Metals लिए उनमें से कुछ सैंपल्स लेने हैं और एक बीकर में ले लेने हैं और उसमें क्या डाल देना है, एक ठंडा पानी डाल देना है, cold water. Which metal react with cold water, arranging them in the increasing order of their reactivity with cold water. तो कौन सा मेटल कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट कर रहा है, उनको इसके हिसाब से आपको क्या लगाना है, इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाना है उनकी रिएक्टिविटी के। तो do did any metal produce fire on water, क्या किसी मेटल ने, जब आपने मेटल में क्या डाला है, वाटर, वाटर के अंदर मेटल डाला है तो क्या हुआ है, क्या किसी ने फायर प्रोड्यूस करी है, बताना है। Does any metal start floating after some time, क्या कोई मेटल हमारा, ठीक है, हाँ, क्या कोई फ्लोट होना स्टार्ट हुआ है टाइम के साथ, मतलब थोड़े से टाइम के बाद आपने Metals डाल लिए जो वाटर के अंदर, क्या उनमें से कोई फ्लोट होना स्टार्ट हुआ है, बताना है। Put the metal that did not react with cold water in a beaker half filled with hot water. तो आपने सारे मेटल डाल दिए थे कोल्ड वाटर में, फिर जो मेटल ने कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करा उनको निकाल लेना है और फिर किसमें डालना है, हॉट वाटर में डालना है। ठीक है, for the metal that did not react with hot water arrange the apparatus as shown and observe their reaction with steam. अब जो मेटल हमारे हॉट वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करने के उनको निकाल लेना और फिर उसको किसमें डालना है, स्टीम में। Which metal did not react even with steam, और कौन से मेटल ऐसे हैं जिन्होंने स्टीम में भी रिएक्ट नहीं किया, ये बताना है। Arrange the metal in descending order of reactivity with metal with water, फिर उनको अरेंज करना है डिसेंडिंग ऑर्डर में रिएक्टिविटी के हिसाब से। तो सब जब आप ये एक्टिविटी करोगे तो आपको उसमें ऑब्जर्वेशन क्या मिलेगी, जब आप रिएक्शन कर रहे हो विद कोल्ड वाटर तो मेटल जैसे कि हमारा सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, ये क्या कर लेगा विगरसली, मतलब एकदम से रिएक्ट करेगा वाटर के साथ और क्या बनाएगा, इसका ऑक्साइड बना लेगा और हाइड्रोजन गैस निकलेगी। कौन होगी? सोडियम एंड पोटेशियम एकदम से रिएक्ट करेंगे वो कोल्ड वाटर के अंदर, ठीक है। This reaction is so violent that hydrogen gas catch fire immediately, कि जब आप इसको इसमें डालोगे तो हाइड्रोजन गैस क्या कर लेगा, फायर कर, कैच कर लेगा, ठीक है, immediately. Reaction with hot water, जब आप रिएक्शन करोगे हॉट वाटर के साथ तो उसमें कौन सा मेटल होगा, calcium is less reactive than sodium and potassium. तो जो हमारा कैल्शियम है क्या है, लेस रिएक्टिव है सोडियम से और पोटेशियम से, तो कोल्ड वाटर में रिएक्ट नहीं कर रहा है, लेकिन हॉट वाटर में क्या करेगा, रिएक्ट करेगा वाटर के साथ। They react spontaneously and emit hydrogen bubbles, but the reaction is not so violent and hydrogen gas does not catch fire. तो जो ये वाली रिएक्शन है, जब हमारा कैल्शियम किसके साथ रिएक्ट कर रहा है, वाटर के, लेकिन हॉट वाटर में करेगा, ये रिएक्शन हमारी इतनी ज़्यादा विगरस नहीं है, वायलेंट नहीं है कि ये क्या कर ले, कैच कर ले फायर को, तो इसमें क्या होगा, फायर नहीं लगने की, ठीक है ना। सेकंड, इसके बाद आप रिएक्शन करोगे किसके साथ, हॉट स्टीम के साथ, तो इसमें मेटल आ जाएंगे हमारे iron, zinc and aluminium. Do not react with cold water, hot water. जो हमारा आयरन होगा, जिंक होगा, एल्यूमिनियम होगा, ना तो इन्होंने कोल्ड वाटर में रिएक्शन दिखाई थी, ना ही हॉट वाटर में रिएक्शन दिखाई है, लेकिन अब एक इसमें रिएक्शन कर, they react with steam to form corresponding hydroxide and hydrogen gas. तो ये स्टीम में रिएक्ट करेंगे, ठीक है, स्टीम के साथ क्या करेंगे, रिएक्ट करेंगे आयरन, जिंक एंड एल्यूमिनियम, और क्या बनाएंगे, हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस। नो रिएक्शन मतलब ऐसे भी कोई से मेटल है हमारे पास जिन्होंने ना तो हॉट वाटर के साथ रिएक्ट करा, ना कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट करा और ना ही स्टीम के साथ रिएक्ट करा, तो वो वाले मेटल हो जाएंगे हमारे lead, copper, silver and gold. Do not react with any form of water, कि इन्होंने किसी के साथ भी साथ क्या नहीं करा, रिएक्ट नहीं करा, ठीक है ना। फिर आपको ऑर्डर में लगाओगे, किसके डिक्रीजिंग ऑर्डर में लगाओगे, तो इसमें कैसे हो जाएगा, सोडियम पोटेशियम बहुत ज़्यादा रिएक्टिव है, फिर आएगा कैल्शियम, फिर जिंक, फिर आयरन और फिर एल्यूमिनियम, ठीक है। अब देखते हैं, इसको पढ़ेंगे, जो मैंने सारा बोला है यही इसमें लिखा है बुक में आपकी, ठीक है, जो मैंने ओरली बोल दिया है तो आप इसमें से पढ़ सकते हो। Metal react with water and produce a metal oxide and hydrogen gas. तो मेटल हमारा रिएक्ट करेगा वाटर के साथ, क्या बनाएगा, मेटल ऑक्साइड और hydrogen gas. Metal oxide that are soluble in water dissolve in it to further form metal oxide. जो वो मेटल ऑक्साइड जो सोल्यूबल है वाटर के अंदर, वो डिजोल्व होकर क्या बनाएगा, metal hydroxide. But all metal do not react with water, लेकिन हर एक मेटल वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करता, ठीक है। मेटल प्लस वाटर क्या बनाएगा, metal oxide plus hydrogen. Metal oxide हमारा वाटर के साथ रिएक्ट करेगा, क्या बन जाएगा, metal hydroxide. Metal like potassium and sodium react violently with cold water. ये भी बताया मैंने कि पोटेशियम और जो सोडियम है हमारा रिएक्ट करा है वायलेंटली किसके साथ, कोल्ड वाटर के साथ। In case of sodium and potassium, sodium और potassium the reaction is so violent and exothermic. तो जो सोडियम और पोटेशियम वाली रिएक्शन है वाटर के साथ, ये क्या वायलेंट है और एक्सोथर्मिक है। That they evolve hydrogen gas immediately catches fire. तो जो हाइड्रोजन गैस निकल रही है वो क्या करती है, एकदम से फायर को कैच कर लेगी। Sodium hydrogen sodium sorry potassium वाटर के साथ रिएक्ट करेगा, क्या बनाएगा? पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, हाइड्रोजन और क्या निकलेगी? हीट निकलेगी, हीट एनर्जी। पर सोडियम प्लस वाटर NaOH बनेगा और हाइड्रोजन गैस निकलेगी और ठीक है, और क्या होगी? एनर्जी भी निकलेगी। The reaction of calcium with water is less violent. जो कैल्शियम की रिएक्शन है वाटर के साथ वो क्या है? लेस वायलेंट है। अभी जो मैंने ओरली बोला है सारा ये लिखा हुआ आएगा, ठीक है। The heat evolve is is not sufficient for the hydrogen to catch to catch fire. तो जो हीट इवॉल्व हुई है वो इतनी इतनी सफिशियंट नहीं है हाइड्रोजन के लिए कि क्या कर ले, फायर को कैच कर ले। तो ये क्या है? लेस वायलेंट है। कैल्शियम वाटर के साथ रिएक्ट करेगा, क्या बनाएगा? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोजन गैस निकलेगी। Calcium start floating because the bubble of hydrogen gas form stick to the surface of the metal. ये क्वेश्चन अराइज हुआ था ना कि कोई ऐसा मेटल भी है जो फ्लोट करना स्टार्ट करेगा, तो कौन हो जाएगा वो? कैल्शियम। कैल्शियम स्टार्ट करेगा फ्लोटिंग क्योंकि बबल्स है जो हाइड्रोजन गैस की उसकी सरफेस पे क्या हो जाएंगे, चिपक जाएंगे और उसको खींच के ऊपर ले आएंगे, ठीक है। Magnesium does not react with cold water. Magnesium हमारा कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट नहीं करता। It react with hot water and to form magnesium hydroxide. हमारा जो मैग्नीशियम है किसके साथ रिएक्ट करेगा? हॉट वाटर के साथ, और क्या बनाएगा? मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड और hydrogen gas. It it also start floating due to the bubbles of hydrogen gas sticking to its surface. तो हम जो मैग्नीशियम है और जो कैल्शियम है दोनों ही क्या करते हैं? फ्लोटिंग करते हैं, क्योंकि इनकी इनकी सरफेस पे बबल्स क्या हो जाते हैं, चिपक जाते हैं, उनको खींच के फिर ऊपर सरफेस पे ले आते हैं। Metal like aluminium, iron and zinc do not react either with cold और हॉट वाटर। जैसे कि हमारा मेटल हो गया एल्यूमिनियम, आयरन और जिंक है, ये ना तो कोल्ड वाटर के साथ रिएक्ट करेंगे ना ही हॉट वाटर के साथ रिएक्ट करेंगे, लेकिन ये स्टीम के साथ रिएक्ट करेंगे। But they react with steam to form the metal oxide and hydrogen, ठीक है। एल्यूमिनियम वाटर के साथ स्टीम के साथ रिएक्ट करेगा, एल्यूमिनियम ऑक्साइड बनेगा और हाइड्रोजन गैस निकलेगी। आयरन हमारा वाटर के साथ रिएक्ट करेगा, फेरिक ऑक्साइड बनेगा और क्या निकलेगी? हाइड्रोजन गैस निकलेगी। Metal such as lead, copper, silver and gold do not react with water at all. तो हमारे मेटल हो गए जैसे कि लेड, कॉपर, सिल्वर और गोल्ड, ये किसी के भी साथ रिएक्ट नहीं करेंगे। What happen when metal react with acid. अब देखेंगे कि क्या होगा जब हमारा मेटल किसके साथ रिएक्ट करेगा, एसिड के साथ। You have already learn that metal react with acid to give salt and hydrogen. ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं कि जब मेटल हमारा एसिड के साथ रिएक्ट करता है तो क्या बनाता है, सॉल्ट एंड हाइड्रोजन गैस, ठीक है। तो मेटल हमारा एसिड के साथ रिएक्ट करेगा, क्या बनाएगा, salt plus hydrogen. But do all metal react in the same manner. क्या हर एक मेटल इसी तरह से रिएक्ट सेम मैनर में रिएक्ट करेगा? ये पढ़ेंगे, इस एक्टिविटी से देखेंगे। Collect all the metal complex except sodium and potassium again, ठीक है। तो क्या करना है, हर एक को हमें क्या करना है, कलेक्ट करना है जो हमने मेटल पहले लिए थे, बस किसे छोड़ देना, सोडियम और पोटेशियम को। The sample are tarnished, rub them clean with sand paper. अगर हमारा जो सैंपल है वो कैसा हो गया, थोड़ा सा डर्टनेस हो गया, डल हो गया है, तो उसे किससे रब कर देंगे, सैंड पेपर से क्लीन कर देंगे। Do not take sodium and potassium है they react vigorously, vigorously even with cold water. तो हमें क्या नहीं लेना है, सोडियम और पोटेशियम नहीं लेना है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, ठीक है। Put the sample separately in test tube containing dilute hydrochloric acid. जो हमारा सोडियम और पोटेशियम बहुत ही ज़्यादा एक्टिव होता है, तो इसको आप डायरेक्टली टच भी नहीं कर सकते। अगर आपने टच कर दिया तो आपकी हथेली में या आपकी उंगलियों में जो हीट है इससे ही बर्न हो जाता है, ठीक है। तो आपको सोडियम और पोटेशियम को टच भी नहीं करना है, ठीक है। Put the sample separately in test tube containing dilute hydrochloric acid. जैसे इन सैंपल को हमें टेस्ट ट्यूब के अंदर लेना है और जिसके अंदर क्या है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है। Suspend thermometer in test tube so that their bubble are dipped in the acid. हमें क्या करना है, इसमें एक थर्मोमीटर लगा देना है टेस्ट ट्यूब के अंदर। Observe the rate of formation of bubble carefully. फिर क्या ऑब्जर्व करनी है, फॉर्मेशन ऑफ बबल को केयरफुली ऑब्जर्व करना। Which metal react vigorously with dilute hydrochloric acid, कौन सा ऐसा मेटल है कि एकदम से रिएक्ट करेगा एसिड के साथ। With which metal did you record the highest temperature, कौन सा ऐसा मेटल है जिसका टेम्परेचर क्या होगा, सबसे ज़्यादा होगा। Arrange the metal in the decreasing order of reactivity dilute acid, और फिर इनको डिक्रीजिंग ऑर्डर में क्या करना है, लगाना है, ठीक है। तो इसमें ऑब्जर्वेशन क्या होगी, metal react with dilute HCl acid, ठीक है, and form metal chloride with evolution and of hydrogen gas. की मेटल हमारा रिएक्ट करेगा एचसीएल गैस के साथ और उसमें से क्या निकलेगी, कौन सी गैस निकलेगी, हाइड्रोजन गैस निकलेगी, और क्या बनेगा, मेटल क्लोराइड, ठीक है। तो ऑर्डर ऑफ रिएक्टिव, इनका टेम्परेचर क्या हो जाएगा, कैल्शियम का आपने थर्मामीटर भी तो लगा रखा है, इसमें क्या होगा, कैल्शियम का 40 डिग्री सेल्सियस होगा, जिंक का 34 डिग्री सेल्सियस, आयरन का 30 डिग्री सेल्सियस, कॉपर का 25 डिग्री सेल्सियस, ठीक है। और ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी हो जाएगी, कैल्शियम सबसे ज़्यादा रिएक्टिव होगा कैल्शियम, फिर मैग्नीशियम, फिर एल्यूमिनियम, फिर जिंक, आयरन, लेड और कॉपर, ठीक है। और इसकी कंक्लूजन क्या लिखे इस active metal react with acid to form their salt, this process is exothermic and hydrogen gas is also produce. ये प्रोसेस क्या है, एक्सोथर्मिक, और इसमें गैस निकलती है, ठीक है। Write equation for the, write equation for the reaction of magnesium, aluminium, zinc and iron with dilute hydrochloric acid. आपको रिएक्शन लिखनी है मैग्नीशियम के साथ, एल्यूमिनियम के साथ, ठीक है, सबके साथ। Hydrogen gas is not evolve when metal react with nitric acid. Hydrogen gas हमारी नहीं निकलती जब मेटल हमारा रिएक्ट करता है नाइट्रिक एसिड के साथ। It is because H N O three is a strong oxidising agent, क्योंकि जो हमारा एच एन ओ थ्री है क्या है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। It oxidise the H two produce to water, क्योंकि क्या करेगा ये ऑक्सीडाइज कर देगा वाटर को, सॉरी हाइड्रोजन गैस को ऑक्सीडाइज करके क्या बना देगा, वाटर मॉलिक्यूल बना देगा। इसलिए इसमें से क्या नहीं निकलती, हाइड्रोजन गैस नहीं निकलती। एच एन ओ थ्री हमारा क्या है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। And itself get reduce to any of the nitrogen oxide, और खुद क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, दूसरे क्या कर देगा, ऑक्सीडाइज कर देगा, या तो एन टू ओ बन जाएगा या एन ओ बन जाएगा या एन ओ टू बन जाएगा। But magnesium and manganese react with very dilute acid to evolve hydrogen gas, लेकिन हमारा मैग्नीशियम और जो मैंगनीज है रिएक्ट करेगा डाइल्यूट एसिड के साथ और क्या निकाल लेंगे, हाइड्रोजन गैस।
You must have observe in activity 3.11 the rate of formation of bubble was the fastest in the case of magnesium. तो इसमें जो फास्टेस्ट रेट है बबल बनने का वो किसमें, मैग्नीशियम में। The reaction was almost most exothermic in this case, और जो रिएक्शन हमारी क्या है, एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। The reactivity decrease in the order of magnesium, aluminium, zinc, iron. In the case of copper no bubble were seen and the temperature also remain unchange. This so that the copper does not react with dilute HCl. ठीक है, तो इनमें जो कॉपर है इसमें बबल्स नहीं बनने के, तो मतलब इसमें क्या दिखा रहा है कि जो टेम्परेचर है हमारा सेम रहेगा, मतलब कॉपर हमारा एचसीएल के साथ रिएक्ट नहीं करता, बहुत ही कम रिएक्ट करता है। ठीक है, Aqua regia Latin for royal water. ठीक है, इस मतलब लैटिन से लिया गया है, इसका मीनिंग क्या है, royal water. Aqua regia is freshly prepared mixture of concentrated hydrochloric acid concentrated nitric acid in the ratio of three ratio one. तो किसका मिक्सचर है ये, तीन मोल तो हमें लेना है हाइड्रोक्लोरिक एसिड और वन लेना है हमें क्या, nitric acid. It can dissolve gold even though neither of these acid can do so alone. तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, एसिड को भी डिसॉल्व कर सकते हैं। इसमें एसिड भी क्या हो जाता है हमारा, डिसॉल्व हो जाता है। किसमें, एक्वारेजिया में। Aqua regia is highly corrosive fuming liquid. It is one of the few reagent that is able to dissolve gold and platinum. ये क्या बहुत ही हाईली कोरोसिव फ्यूमिंग लिक्विड है। ये कैसा रिएजेंट है, क्या एबल है, इसके अंदर गोल्ड भी और प्लेटिनम को भी हम क्या कर सकते हैं, डिसॉल्व कर सकते हैं, सोल्यूबल बना सकते हैं। ठीक है, how do metal react with solution of other metal salt. अब देखेंगे कि हमारा जो मेटल है ये मेटल सॉल्यूशन के साथ कैसे रिएक्ट करता है। ठीक है, ये एक्टिविटी हमने चैप्टर नंबर वन में भी कर रखी है। Take clean wire of copper and iron and iron nail. ठीक है, तो हमें क्या लेना है, एक वायर लेना है कॉपर का और एक लेना है आयरन नेल का। Put the copper wire in solution of iron sulphate. जो कॉपर वायर है उसको किसके सॉल्यूशन में डाल देना है, आयरन सल्फेट के अंदर। Iron nail in solution of copper sulphate taken in test tube. और आयरन को हमें कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन के अंदर डालना है, कॉपर को हमें आयरन सल्फेट सॉल्यूशन के अंदर डालना है। Record your observation after twenty minute. फिर अपनी ऑब्जर्वेशन क्या करनी है, रिकॉर्ड करनी है। In which test tube did you find the reaction has occurred. आपको चेक करना है कौन सी टेस्ट ट्यूब के अंदर रिएक्शन हुई है। On what basis can you say that reaction has actually taken place. और किस बेसिस पर आप ये कह सकते हो कि यहाँ पे रिएक्शन हुई है। Can you correlate your observation for the activity three point nine, three point nine, क्या आप इससे कोरिलेट कर सकते हो। Write a balance chemical equation for the reaction that has taken place, name the type of reaction. आपको बैलेंस केमिकल इक्वेशन लिखनी है और नेम भी लिखना है reaction. Reactive metal can displace less reactive metal from the compound in solution और मोल्टन फॉर्म। ठीक है, ये आप पढ़ के आए हो। इसमें क्या होगा, ऑब्जर्वेशन क्या होगी इसमें, more reactive metal displace with metal from the salt solution and form corresponding salt. ठीक है, तो मोस्ट रिएक्टिव मेटल हमारा लेस रिएक्टिव मेटल को उसके सॉल्यूशन से क्या कर देता है, डिस्प्लेस कर देता है। हमने पढ़ा था डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन में पढ़ा था चैप्टर नंबर वन में, आप वो भी जाके देख सकते हो। तो इसमें क्या होगा, iron is more reactive than copper. Iron हमारा क्या है, ज़्यादा रिएक्टिव है कॉपर से, तो आयरन जो है कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन में से कॉपर सल्फेट को हटा देगा, बाहर निकाल देगा, खुद जाके वहाँ पे लग जाएगा। लेकिन जो कॉपर है वो आयरन सल्फेट सॉल्यूशन में से आयरन को नहीं हटा सकता कॉपर, क्योंकि कॉपर हमारा क्या है, लेस रिएक्टिव है, ठीक है ना। तो बस इसमें आपको क्या रिएक्शन लिखनी है, इसमें इसमें रिएक्शन लिख दो F E plus C U S O four क्या देगा हमें, F E S O four plus copper, ठीक है। और फिर ऐसे हो जाएगा कॉपर, ये क्या F E S O four plus, plus होगा ना, एन नो रिएक्शन, क्योंकि इसमें रिएक्शन होने की ही नहीं, ये इसको डिस्प्लेस कर ही नहीं सकता आयरन को कॉपर, क्योंकि कॉपर हमारा लेस रिएक्टिव आयरन से, ठीक है। ये रिएक्शन लिखनी है। तो इसको हमने किस बेसिस पे बताया, इसको हमने बताया है रिएक्टिविटी सीरीज के बेसिस पे। इससे हमें पता चलता है कौन सा रिएक्ट मेटल किसको रिएक्ट करेगा। तो जो टॉप में मेटल है मोस्ट रिएक्टिव है, नीचे जैसे आप चलते जाओगे लेस रिएक्टिविटी हमारी डिक्रीज होती रहेगी। तो आपको इस रिएक्टिविटी सीरीज में से देखना है कौन सा मेटल किसको हटा देगा। अभी हमने क्या पढ़ा है, आयरन और क्या है हमारे पास कॉपर। देखो तो आयरन हमारा क्या है, ज़्यादा रिएक्टिव है कॉपर से, क्योंकि ये क्या है टॉप में है रिएक्टिविटी सीरीज में, ठीक है। तो इस तरह से आप पता लगा सकते हो कौन सा मेटल किसको हटाएगा। अगर मेटल हमारा ऊपर वाला मेटल हमारा नीचे वाले मेटल को क्या कर देगा, आसानी से हटा देगा, क्योंकि ऊपर वाला मेटल हमारा क्या है, ज़्यादा रिएक्टिव है, ठीक है। तो ये रिएक्टिविटी सीरीज है। The reactivity series है list of metal arrange in order of their decreasing activity, ठीक है। तो रिएक्टिविटी सीरीज क्या है, एक लिस्ट है मेटल की जिसमें हमने अरेंज करके रख रखे हैं उनको डिक्रीजिंग एक्टिविटीज की, मतलब डिक्रीजिंग रिएक्टिविटी। इसमें क्या हो रही है, रिएक्टिविटी हमारी क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। और लिस्ट ऑफ मेटल हमने इस तरह से अरेंज कर रखी है कि रिएक्टिविटी उसकी डिक्रीज हो रही है Metals की, जैसे जैसे आप नीचे बढ़ रहे हो। After performing displacement experiment the following series known as the reactivity और एक्टिविटी सीरीज। जब हमने डिस्प्लेसमेंट एक्सपेरिमेंट करे थे तो इस एक्टिविटी को हमने क्या बोल दिया था, रिएक्टिविटी या फिर एक्टिविटी सीरीज, ठीक है। तो इस तरह से आप इससे पता लगा सकते हो। तो इसमें भी यही लिखा है सारा कि ये इसको डिस्प्लेस कर देगा, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है। और ये कौन सी रिएक्शन है, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन है, क्योंकि इसमें क्या हुआ है, डिस्प्लेस हुआ है कॉपर का, कॉपर सल्फेट सॉल्यूशन से। We have seen in the previous section that all metal not equally reactive. हमने पहले ही देख लिया कि हर एक मेटल एक जैसे रिएक्ट नहीं करता। We check the reactivity of various metal with oxygen, water and acid. हमने रिएक्टिविटी भी चेक कर लिया मेटल की किसके साथ, ऑक्सीजन के, वाटर के और एसिड के साथ। But all metal do not react with this reagent. हर एक मेटल हमारा हर एक रिएजेंट के साथ रिएक्ट नहीं कर सकता। So we were not able to put all the metal sample we had collected in decreasing order of the reactivity. तो हम हर, हर एक को क्या नहीं लगा सकते, रिएक्टिविटी में नहीं लगा सकते। Displacement reaction study in chapter first. Chapter number one में हम डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन पढ़ के आ चुके हैं। Give better evidence about the reactivity of metal. ये simple and easy, metal A displace the metal from B solution is more reactive than B. अगर मेटल ए ने मेटल बी को इसके सॉल्यूशन से हटा दिया तो उससे हम क्या कह सकते हैं, सिंपली क्या कह देंगे मेटल ए हमारा क्या है, ज़्यादा रिएक्टिव है। विच मेटल कॉपर और iron is more reactive according to your observation. तो मेटल कॉपर और आयरन में से कौन सा ज़्यादा रिएक्टिव है अपनी ऑब्जर्वेशन के हिसाब से आप बता सकते हो, ठीक है।
कॉपर और आयरन में से कौन है? आयरन ज़्यादा रिएक्टिव है क्योंकि आयरन ने क्या कर दिया, कॉपर को उसके सॉल्यूशन में से हटा दिया। यही तो बता रहा है कि ए अगर डिस्प्लेस करेगा बी को तो ए क्या है, ज़्यादा रिएक्टिव है। और रिएक्टिविटी की सीरीज से इसे आपको याद करनी है। सो आई होप आप सबको ये समझ में आया होगा यहाँ तक चैप्टर, ठीक है। और नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे नेक्स्ट टॉपिक इस चैप्टर का, ठीक है, वो हो जाएगा हाउ टू मेटल। यह नेक्स्ट टॉपिक इसका how do metals and non metal react. तो नेक्स्ट वीडियो में ये करेंगे। So thank you for watching this video. अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो।